Hello students, you all are welcome to our YouTube study channel Online Study Corner. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्रोनाउंस के बारे में। तो लेट्स स्टडी। हमारा टॉपिक है प्रोनाउंस। pronoun क्या होता है? pronoun होता है रिप्लेसमेंट ऑफ नाउन। जब हम किसी नाउन के साथ रिप्लेस करते हैं वर्ड को तो उसे हम क्या कहते हैं? pronoun कहते हैं। नाउन क्या है ये हम पिछले लेक्चर में कर चुके हैं। अगर आपने वो नहीं पढ़ा है तो पहले उसे पढ़ लीजिएगा, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। अब नाउन को रिप्लेस करने वाले वर्ड्स को हम क्या कहते हैं? pronoun कहते हैं। pronoun दो तरह के हैं हमारे पास, सॉरी pronoun कई सारे प्रकार के हैं। जैसे सबसे पहला प्रकार है इसमें पर्सनल pronoun. अब पर्सनल pronoun क्या है? पर्सनल pronoun सब होता है सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव दो तरह का। सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव, सब्जेक्ट क्या होता है? सेंटेंस के अंदर जो व्यक्ति या जो वर्ड किसी कार्य के करने वाले को शो करता है उसे हम सब्जेक्ट कहते हैं। ठीक है। ऑब्जेक्ट क्या होता है? जिसके जो एक्शन किया जा रहा है वो एक्शन जिससे रिलेटेड है उसे हम ऑब्जेक्ट कहते हैं। सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट को समझने के लिए भी आपको सेंटेंस वाली वीडियो कंप्लीट समझनी पड़ेगी या सेंटेंस वाला चैप्टर कंप्लीट समझना पड़ेगा। ठीक है। तो पर्सनल pronoun को कर रहे हैं हम सब्जेक्ट्स। सब्जेक्टिव में क्या आ जाएगा? He, she, you, I, they, we, ये सारे सब्जेक्ट्स होते हैं किसी भी सेंटेंस के अंदर और इसीलिए इन्हें सब्जेक्टिव पर्सनल pronoun कहा जाता है, यानी सब्जेक्टिव pronoun कहा जाता है। ठीक है। ऑब्जेक्टिव क्या होते हैं? ऑब्जेक्टिव pronoun होते हैं जैसे ही से बन जाता है हिम, शी से हर, यू से यू ही रहता है, आई से मी, दे से देम और वी से अस। अब इन पर्सनल प्रोनाउंस के ये तो हमने पढ़ा कि कौन कौन से सब्जेक्टिव में आते हैं, कौन ऑब्जेक्टिव में आते हैं। अब इन्हें डिटेल में समझते हैं एग्जाम्पल्स के साथ। देखो जैसे हमारे पास फर्स्ट सेंटेंस है, Ravi is my cousin, Ravi मेरा कज़न है। सबसे पहले तो ये देखो यहाँ पर रवि क्या है? सब्जेक्ट है। ठीक है। और सब्जेक्ट को जब हम किसी नेम से डिनोट करते हैं तो वो बन जाता है नाउन। ठीक, हमने क्या कहा? रवि मेरा कज़न है। आगे मैं कहती हूँ ही लिव्स इन दिल्ली, वो दिल्ली में रहता है। सपोज हमने कहा होता रवि मेरा कज़न है, रवि दिल्ली में रहता है, तो हमने दो हर लाइन के अंदर रवि रवि वर्ड यूज़ किया होता। तो उसकी जगह हमने क्या किया, फर्स्ट लाइन में तो नेम को प्रोनाउंस किया रवि इज़ माई कज़न, लेकिन नेक्स्ट लाइन में हमने रवि की जगह ही यूज़ कर दिया। तो ये जो ही है ये क्या है? ये pronoun है। और कौन सा pronoun था ये?
ही कौन सा pronoun है? पर्सनल pronoun है। और पर्सनल pronoun में भी सब्जेक्टिव pronoun है, क्योंकि ही लिव्स इन दिल्ली, वो कहाँ रहता है? दिल्ली में रहता है। तो ही, ही कौन है? जिसके बारे में पूरा सेंटेंस बोला गया है। और जिसके बारे में पूरा सेंटेंस बोला गया हो या सेंटेंस के अंदर जो वर्ड एक्शन को करने वाले को शो करता है उसे हम क्या कहते हैं कि ये सब्जेक्टिव pronoun है। ठीक है, अब his father is a doctor, यहाँ his pronoun तो है लेकिन क्या है वो पजेसिव pronoun है या रिलेटिव pronoun है, इसको हम आगे स्टडी करेंगे। We are close to each other, हम एक दूसरे से क्लोज हैं। ठीक है, अब यहाँ वी किसके लिए यूज़ किया गया? रवि के लिए, कि रवि और मैं यानी वी। ठीक है, वी हम एक दूसरे, हम एक दूसरे से बहुत क्लोज हैं, तो वी क्या है यहाँ पर? सब्जेक्ट को डिनोट कर रहा है। ठीक है, यहाँ क्या है सब्जेक्ट वी, वी यानी कि फिर से पर्सनल pronoun. ठीक है, और पर्सनल pronoun कहाँ पे आया? ये सब्जेक्ट की जगह पर आया, इसलिए सब्जेक्टिव pronoun है। Last year we went to zoo together, पिछले साल हम जू गए थे इकट्ठे, तो यहाँ भी वी आ गया। कौन गया था जू में? वी। ठीक है, तो इस तरह से वी क्या है? तो वी क्या है यहाँ? यहाँ सब्जेक्टिव pronoun है वी। अब जैसे अगर हम एक सेंटेंस लिख देते हैं यहाँ पर, he told me that, he told me that he wanted to play chess with me. ठीक है, अब पहले यहाँ देखो कि pronoun है कहाँ कहाँ। ही pronoun है, मी pronoun है, फिर से ही pronoun है और फिर मी pronoun है। अब देखो पहले एक सेंटेंस बन जाता है ही टोल्ड मी, उसने मुझे बताया। तो ही क्या है यहाँ? सब्जेक्ट है, क्योंकि किसने बताया? सब्जेक्ट ने। टोल्ड क्या है? एक्शन है, वर्ब है ये। ठीक है, क्या करा उसने? बताया कुछ। तो किसे बताया? मी को, यानी मी क्या है यहाँ पर? ऑब्जेक्ट है, राइट। अब मी ऑब्जेक्ट है तो क्या बन गया मी? ऑब्जेक्टिव pronoun बन गया मी। क्लियर। इसके बाद हम करते हैं he wanted to play chess with me, वो मेरे साथ चेस खेलना चाहता था। क्या ही कौन है? डूअर ऑफ एन एक्शन, किसी काम को करने वाला है सेंटेंस में ये। तो वो क्या करना चाहता था? प्ले करना चाहता था, खेलना चाहता था। तो ही क्या है यहाँ? फिर से सब्जेक्ट है ही। जब ही सब्जेक्ट है तो ये बन गया सब्जेक्टिव pronoun. और अब ही सब्जेक्ट है, वो, वो क्या करना चाहता है? प्ले। प्ले क्या हो गया यहाँ? एक्शन हो गया। ठीक है, वर्ब हो गई। और अब एक्शन से रिलेटेड क्या है? चेस विद मी, वो क्या खेलना चाह रहा है? चेस। एक तो ऑब्जेक्ट ये बन जाता है, दूसरा ऑब्जेक्ट क्या है?
मी। तो चेस तो pronoun नहीं है, यहाँ मी क्या है? pronoun है। तो ये ऑब्जेक्टिव pronoun क्या आ जाता है यहाँ पर? मी आ जाता है। क्लियर? नेक्स्ट pronoun है पजेसिव pronoun. अब पजेसिव pronoun क्या होता है? ऐसा pronoun जो किसी पजेशन को शो करता है, किसी चीज़ के होने को शो करता है, उसे हम पजेसिव pronoun कहते हैं कि ये चीज़ मेरी है, ये उसकी है। इस भाव को जो pronoun शो करते हैं उन्हें हम पजेसिव pronoun कहते हैं, राइट। अब देखो, हिज, हर, माई, योर, ये तो थे पर्सनल pronoun, हमने पढ़े थे। हिज क्या था? ऑब्जेक्टिव pronoun, हर भी ऑब्जेक्टिव pronoun, माई भी। अब जब इनसे हम पजेसिव बनाएंगे, हिज का पजेसिव हिज ही रहेगा, हर का हर ही रहेगा, लेकिन माई का पजेसिव माइन हो जाएगा, योर का पजेसिव योर्स हो जाएगा। और ख़ास बात क्या है कि ये जो पजेसिव pronoun है ये सेंटेंस के यूजुअली लास्ट में मिलते हैं, सेंटेंस के लास्ट में आप इन्हें देख सकते हैं। जैसे नेक्स्ट क्या है, देयर का पजेसिव pronoun देयर्स, आर का आर्स, इट का its. These pronouns show possession, ये प्रोनाउंस क्या करते हैं? पोजेशन को शो करते हैं। अब इनके एग्जाम्पल देखो, हुज बुक इज दिस, ये बुक किसकी है। ये तो क्या हो गया, यहाँ कोई पजेसिव pronoun नहीं है, ये क्वेश्चन पूछा, लेकिन इसके आंसर में जब हम कहते हैं दिस बुक इज माइन, ये बुक मेरी है, हम ये भी कह सकते थे ना दिस इज माई बुक, लेकिन ये ना कह के हमने क्या करा, दिस बुक इज माइन, और जो माइन वर्ड है वो क्या है, एक पजेसिव pronoun है, ये हम यहाँ रीड कर चुके हैं, ठीक है। अब माइन क्या कर रहा है, सेंटेंस के बिल्कुल लास्ट सीट को ऑक्यूपाई कर रहा है। इस तरह से ये क्या है, पजेसिव pronoun है, पोजेशन को शो कर रहा है और एंड में है। Can I have this pen, क्या मैं ये पेन ले सकता हूँ। अब फिर से क्वेश्चन है, ठीक है। अब इसके आंसर में देखो आपको पजेसिव pronoun मिल जाएगा। नो यू कांट, नहीं तुम नहीं ले सकते, because this is my pen not yours, ये मेरा पेन है ना कि तुम्हारा, योर्स लगा दिया ना, ठीक है। This is not your pen, this is my pen, इस तरह से भी बोल सकते थे हम, लेकिन क्या किया, पजेसिव pronoun का यूज़ किया, योर्स लगा दिया यहाँ पर। इस तरह से ये क्या बन जाता है, पॉजेसिव pronoun, ठीक है। क्लियर आपको पजेसिव pronoun. अब नेक्स्ट है इंटेरोगेटिव pronoun. अब इंटेरोगेटिव pronoun क्या होता है, इंटेरोगेटिव pronoun है what, which, whom, whose, who, ये सारे हैं इंटेरोगेटिव प्रोनाउंस। अब इंटेरोगेटिव pronoun करते क्या है, इंट्रोड्यूसेस अ क्वेश्चन, एक क्वेश्चन से हमें इंट्रोड्यूस कराते हैं, एक क्वेश्चन को पोज करते हैं ये, ठीक है। जैसे देखो, व्हाट डू यू वांट, तुम्हें क्या चाहिए, तो यहाँ व्हाट वर्ड जो है वो क्या है, क्वेश्चन को पोज कर रहा है तो व्हाट क्या हो गया? Interrogative pronoun. Who did it, ये किसने किया? तो हु क्या है यहाँ पर? क्वेश्चन को पोज करता है, क्वेश्चन को दिखाता है हमें, तो यहाँ हु क्या हो गया? Interrogative pronoun. Whose book is this, तो हुज भी इसी तरह से ये बुक की किसकी है, तो हुज का मतलब क्या है कि किसकी है ये बुक, तो किसकी के लिए यानी हुज के लिए क्या हो जाएगा, ये इंटेरोगेटिव pronoun हो जाएगा, राइट। अब नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट क्या है? रिफ्लेक्सिव या इंटेंसिव pronoun. रिफ्लेक्सिव pronoun या इंटेंसिव pronoun, दो तरह के प्रोनाउंस हैं ये, दोनों देखने में सेम है लेकिन इनका यूज़ अलग-अलग है। देखो रिफ्लेक्सिव जो pronoun है उनके लास्ट में हम क्या करते हैं, सेल्फ या सेल्व्स ऐड करते हैं। इसी तरह से इंटेंसिव के, मतलब जैसे अगर योर सेल्फ लिखा है हमने, हिम सेल्फ लिखा है, हर सेल्फ लिखा है, माई सेल्फ लिखा है, yourself, themselves, yourselves, ourselves, दोनों क्या है, रिफ्लेक्सिव या इंटेंसिव pronoun है। अब ये दोनों रिफ्लेक्सिव या इंटेंसिव pronoun तो है, लेकिन कैसे पता चलेगा कि कौन सा रिफ्लेक्सिव है कौन सा इंटेंसिव है? जो रिफ्लेक्सिव pronoun है वो इंटेंसिव से उसके यूज़ के बेस पर अलग हो जाता है। इंटेंसिव pronoun क्या होता है, सब्जेक्ट के तुरंत बाद मिलेगा आपको। इंटेंसिव pronoun का एक नाम और होता है, इसे हम कहते हैं एम्फेसाइजिंग pronoun. एम्फेसाइजिंग pronoun, ठीक है। अब एम्फेसाइजिंग pronoun, एम्फेसाइज से हमें क्लियर होता है कि किसी चीज़ के ऊपर बल देना, जोर देना किसी बात पर, ठीक है। तो इंटेंसिव pronoun क्या कर रहा है, किसी बात पर बल दे रहा है, जबकि रिफ्लेक्सिव pronoun क्या कर रहा है, सेम फॉर्म को शो कर रहा है लेकिन एंटीसीडेंट नाउन के लिए यूज़ हो रहा है। देखो अब कैसे, रिफ्लेक्सिव pronoun में हमने क्या लिखा, शी हर्ट हर सेल्फ, उसने खुद को हर्ट कर लिया। ये जो हर सेल्फ है, आर सेल्फ है, अगर सेंटेंस के लास्ट में मिलते हैं, अगर क्या है, सेंटेंस के लास्ट में मिलते हैं, तो क्या कहोगे कि ये क्या है, ये रिफ्लेक्सिव pronoun के एग्जाम्पल हैं, ठीक है। अगर ये कहाँ मिल रहे हैं, सेंटेंस के लास्ट में मिल रहे हैं और सब्जेक्ट को रेफर कर रहा है, जैसे हर सेल्फ वर्ड है यहाँ सब्जेक्ट से रिलेटेड है, तो वो है रिफ्लेक्सिव pronoun. जैसे शी हर्ट हर सेल्फ, उसने खुद को हर्ट कर लिया, ठीक है। तो हर सेल्फ किससे रिलेटेड है, शी से। शी क्या था, सब्जेक्ट। तो रिफ्लेक्सिव pronoun की दो चीज़ें आपको याद रखनी है। एक तो रिफ्लेक्सिव pronoun में सेल्फ या सेल्व्स वर्ड मिलेगा ना pronoun के साथ, जैसे हर के साथ सेल्फ है, यहाँ आवर के साथ सेल्व्स है, ठीक है।
प्लूरल है तो सेल्व्स आएगा और अगर सिंगुलर है तो सेल्फ आएगा। एक तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। दूसरा क्या है, सेंटेंस के अंदर ये हर सेल्फ है या आवर सेल्स है, देम सेल्स है, जो भी प्रोनाउंस है इस तरह के, वो अगर सब्जेक्ट से रिलेटेड है तो वो रिफ्लेक्सिव pronoun है। तीसरी चीज़, रिफ्लेक्सिव pronoun सेंटेंस के बिल्कुल लास्ट में मिलेगा आपको। अगर हर सेल्फ सेंटेंस के लास्ट में है तो वो रिफ्लेक्सिव है, अगर सेंटेंस के लास्ट में ना आके कहीं और है तो वो रिफ्लेक्सिव हो सकता है कि नहीं है, वो हम आगे देखेंगे, ठीक है। अब आगे क्या है, we hid our self. Hid यानी छुपाना, हमने खुद को छुपा लिया। अब आवर सेल्स किससे रिलेटेड है, वी से, यानी सब्जेक्ट से, और लास्ट में है सेंटेंस के, तो इस तरह से ये क्या हो गया, रिफ्लेक्सिव pronoun हो गया। अब नेक्स्ट देखते हैं हम इंटेंसिव pronoun या एम्फेसाइजिंग pronoun को। जैसे we ourselves took the lunch, यहाँ देखो वहाँ तो क्या था, सेंटेंस के लास्ट में था ये pronoun. इनमें आप क्या देखोगे, ये एग्जैक्टली सब्जेक्ट के बाद मिलता है, just after the subject. Intensive pronoun कहाँ मिलता है, सब्जेक्ट के तुरंत बाद या नाउन के तुरंत बाद मिलता है। जैसे we ourself took the lunch, यहाँ सब्जेक्ट कौन था, वी, ठीक है, वी के तुरंत बाद आवर सेल्स आ गया, ठीक है, हमने खुद ही अपना लंच लिया, ठीक है। यहाँ तो क्या था, शी हर्ट हर सेल्फ, उसने खुद को हर्ट कर लिया, या क्या है, हमने खुद ही लंच लिया, हमें किसी और ने नहीं दिया, ठीक है। तो दैट मीन्स क्या है, हम इस चीज़ के ऊपर बल दे रहे हैं यहाँ पर बोलने पर, बताने पर, ठीक है। तो इसलिए ये क्या हो गया, intensive pronoun. Next is Ramesh himself is ill, Ramesh तो खुद ही बीमार है, ठीक है। तो रमेश क्या है, सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट के एग्जैक्टली बाद में हिमसेल्फ है, तो यहाँ क्या बन गया, ये इंटेंसिव या एम्फेसाइजिंग pronoun बन जाता है, राइट। नेक्स्ट है इनडेफिनेट pronoun. अब इनडेफिनेट pronoun क्या होता है, इनडेफिनेट pronoun होता है जिसमें कोई चीज़ निश्चित नहीं है, यानी कि अनिश्चित है, ठीक है। जैसे ऑल, सभी, अगर हम कहें all the students are present today, आज सारे स्टूडेंट्स प्रेजेंट हैं, लेकिन ऑल में कौन कौन है ये वी डू नॉट नो, है ना। All the guest were happy, सारे गेस्ट खुश थे, तो ऑल में कौन कौन था, this is not described here, hence all क्या है, एक इनडेफिनेट pronoun है। Both of them were happy, वो दोनों खुश थे, but who both we do not know. इसी तरह से each, every, few, everyone, none, anyone, anything, somebody, no one, nobody, many, all, either, neither, etcetera. ये बहुत सारे pronoun हैं जो किसमें आ जाते हैं, इनडेफिनेट pronoun में आ जाते हैं। एग्जाम्पल्स देखते हैं इनके।
I think nobody was present, मुझे लगता है कि कोई प्रेजेंट नहीं था। तो देखो नोबडी आ गया ना यहाँ पर, कौन प्रेजेंट नहीं था? नबडी। नबडी के अंदर हमने किसी का नेम नहीं लिया, किसी को डिस्क्राइब नहीं किया, इस तरह से ये इनडेफिनेट pronoun है। Many people believe in God, बहुत से लोग गॉड में बिलीव रखते हैं, बट कौन कौन से, सिर्फ क्या कह दिया, मैनी है, बहुत सारे। तो इस तरह से ये अनिश्चित हो गया, इनडेफिनेट हो गया। Somebody is on the door, दरवाजे पर कोई है, यानी बाहर कोई है, तो कौन है, दैट इज़ नॉट डिस्क्राइब्ड। इस तरह से ये क्या हो जाता है, इनडेफिनेट pronoun हो जाता है। क्लियर। नेक्स्ट है डेमोन्स्ट्रेटिव pronoun. डेमोन्स्ट्रेटिव क्या होता है, संकेतवाचक। डेमोन्स्ट्रेटिंग किसे कहते हैं हम, संकेतवाचक को, जिसमें किसी चीज़ की तरफ पॉइंट आउट किया जाता है, इशारा किया जाता है, उसे हम कहते हैं डेमोन्स्ट्रेटिव pronoun. एग्जाम्पल है दिस, जैसे this is my book, that, these, those. ये डेमोन्स्ट्रेटिव pronoun किसी थिंग या किसी पर्सन की तरफ पॉइंट आउट करती है, संकेत करती है। एग्जाम्पल देखो, दिस इज़ माई पिलो, ये मेरा पिलो है, ठीक है। तो दिस यहाँ पर क्या कर रहा है कि वो पिलो वहीं पर, यहीं पर है, ठीक है। तो इस तरह से दिस क्या है, संकेतवाचक pronoun या डेमोन्स्ट्रेटिव pronoun है। This is my pen, same है दिस यहाँ पर। दोज आर योर बुक्स, वो तुम्हारी किताबें हैं। That is my grandmother's photograph, वह मेरी ग्रैंड मदर की फोटोग्राफ है। तो यहाँ दैट, इस तरह से ये चारों क्या है, डेमोन्स्ट्रेटिव pronoun है। ये था आपका प्रोनाउंस का chapter. I think it must be clear to all of you. And in the next lecture we'll discuss how to use vocabulary while practicing to speak in English.